Hello everyone, जय हिंद। Welcome to Jha Sir Academy for I A S. हम करने जा रहे हैं mains का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन एनालिसिस और आज हम देखेंगे general studies paper two governance section से एक क्वेश्चन। मैं उम्मीद करती हूँ गाइस आप लोगों ने इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट किया होगा और एक बहुत अच्छा आंसर फ्रेम भी किया होगा। सो गाइस, आज जो हम टॉपिक पे बात करने जा रहे हैं वो मेनली किससे रिलेटेड है, नॉन स्टेट एक्टर से रिलेटेड, कि उनकी क्या पोजीशन है, किस तरीके से कितना ज़्यादा हमें उसकी वर्किंग इंडिया में देखने को मिलती है या इंडिया का जो governance सिस्टम है उसमें देखने को मिलती है। So it is going to be an important session guys. जो भी आपको पॉइंट्स मिलने वाले हैं वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होंगे, तो उनको अपने पास ज़रूर नोट करके रखिएगा, because non state actors एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है अपने आप में। सो, इसके पॉइंट्स ज़रूर नोट करके रखिएगा, it will help you a lot in the near future. तो सेशन को शुरू करने से पहले गाइज, जिन भी स्टूडेंट्स ने हमारा Telegram चैनल ज्वाइन नहीं किया है वो तुरंत डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, वहाँ पे आपको लिंक प्रोवाइडेड होगा। उस लिंक के थ्रू आप Telegram चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं और उसका बेनिफिट आपको ये होगा कि आपको हमारी सारी PDFs का एक्सेस मिल जाएगा जो आप लोगों के लिए अपलोड कर दी जाती हैं हमारे Telegram चैनल पे। लाइक Current Affairs के PDFs हैं या फिर ये जो हम mains का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन एनालिसिस करते हैं इसका पीडीएफ है। और उसी के साथ साथ आपको जो भी वीडियो लेक्चर्स आपके लिए अपलोड किए जाते हैं उनका भी डायरेक्ट लिंक वहाँ पे प्रोवाइड कर दिया जाता है। और गाइज़, अगर आप लोग सीरियसली एग्ज़ाम्स की प्रिपरेशन कर रहे हैं किसी भी एग्ज़ाम की, तो आपको Current Affairs के लिए स्पेशली बिल्कुल टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, बिल्कुल कहीं पे अपना टाइम, एनर्जी, मनी कहीं कुछ लगाने की ज़रूरत नहीं है। All you need to do is आपको सिर्फ Jha Sir Academy पे रेगुलरली फॉलो करना है। Jha Sir Academy को आपके लिए जो रेगुलरली Current Affairs के वीडियो लेक्चर्स लाए जाते हैं आपको उन, उनको कंसिस्टेंटली फॉलो करना है। That is more than enough, क्योंकि हमारे Current Affairs से बाहर का आपके एग्जाम में कुछ भी पूछा नहीं जाएगा। और हमारा जीएस का भी pre plus mains batch run कर रहा है, आप उस बैच को ज़रूर ज्वाइन कीजिए। उसमें आपको G S one two three four के बिल्कुल ज़ीरो से तैयारी करवाई जा रही है। झा सर आपको खुद मेंटोर कर रहे हैं उस बैच में। और अगर आप बैच के डिटेल्स को प्रॉपर तरीके से फॉलो करेंगे और झा सर के द्वारा दी गई गाइडलाइंस को फॉलो करेंगे तो आपका एग्ज़ाम निकलने से कोई नहीं रोक सकता गाइज, आपका सिलेक्शन पक्का है। तो ज़रूर ज़रूर ज्वाइन कीजिएगा इस बैच को। और गाइज़, हमारा mains का भी आंसर राइटिंग बैच रन कर रहा है जिसमें आपको पाँच सौ प्लस क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कराई जा रही है। हमारी एक्सपर्ट फैकल्टी हैं जो आपके आंसर कॉपीज़ को चेक करते हैं, आपको मिस्टेक्स बताते हैं और इम्प्रूव करने में हेल्प करते हैं। उसी के साथ साथ आपको हर एक क्वेश्चन के रिगार्डिंग एक सैम्पल आंसर भी दिया जाता है और वीडियो सोल्यूशन भी प्रोवाइड किया जाता है विद प्रॉपर एक्सप्लेनेशन।
सो गाइस, अगर आप सीरियसली Civil Services की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आप इन बैचेस को ज़रूर ज्वाइन कीजिएगा। ज्वाइन करने के लिए आप नीचे दिए गए number nine seven one three two eight two eight three eight पे व्हाट्सएप के थ्रू आप कोर्सेज़ की डिटेल्स ले सकते हैं और कोर्सेज़ को ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए गाइस, अपना आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। हमारा क्वेश्चन है, in the Indian governance system the role of non state actors has been only marginal. Critically examine this statement. भारतीय शासन प्रणाली में गैर राज्य अभिनेताओं की भूमिका केवल मामूली रही है। इस कथन का समालोचनात्मक परीक्षण कीजिए। ये question guys G S two governance section से लिया गया है और ये क्वेश्चन UPSC ने टू थाउजेंड सिक्सटीन में पूछा था। तो जब हम इस क्वेश्चन की बात करते हैं तो इसमें हमें सिंपल तरीके से क्या बोला गया है कि इंडिया के जो governance सिस्टम है, इंडिया के जो शासन प्रणाली है, वहाँ पे अब हमें हमें दो चीज़ होती है। एक तो स्टेट एक्टर्स होते हैं, जो कि स्टेट एक्टर्स कौन से होते हैं, जो गवर्नमेंट से रिलेटेड होते हैं, गवर्नमेंट के अंडर आते हैं, बेसिकली गवर्नमेंट अथॉरिटीज़ होती हैं। और एक होते हैं non state actors. Non state actors कौन से होते हैं, जो गवर्नमेंट के अंडर नहीं आते हैं, ठीक है। तो ये जो नॉन स्टेट गवर्नमेंट एक्टर्स हमें देखने को मिलते हैं, इनका रोल बहुत ही मतलब हमें marginal, मतलब marginal का मतलब क्या होता है, बहुत कम देखने को मिलता है, एज सच ज़्यादा नहीं होता, बहुत ही कम होता है यार, बहुत नॉर्मल तरीके से होता है, बहुत अच्छा अच्छे लेवल पे उसका रोल हमें देखने को नहीं मिलता। critically एग्जामिन करना है हमें इस क्वेश्चन को। critically एग्जामिन का मतलब हमें इसकी प्रॉज और कॉन्स, मतलब हर एक लेवल पे हर एक एंगल से हमें इसको बताना है कि ऐसा क्यों है या क्या पोजीशन है इंडिया की, आ, इंडिया में नॉन स्टेट एक्टर्स की, क्या रोल वो प्ले कर रहे हैं, किसी लिए किस क्या रीज़न है जिसकी वजह से उनका रोल कम है, right. So let's start with our answer. Non state actors refer to a wide range of development actors other than government. जैसे अभी मैंने बताया क्या होता है, दो तरीके के होते हैं, एक स्टेट एक्टर्स होते हैं और एक नॉन स्टेट एक्टर्स होते हैं। स्टेट एक्टर्स वो होते हैं जो गवर्नमेंट के अंडर आते हैं, ठीक है, गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़, गवर्नमेंटल अथॉरिटीज़ होती हैं। बट नॉन स्टेट एक्टर्स वो होते हैं जो कि डेवलपमेंट के लिए, विकास के लिए काम करते हैं, लेकिन वो गवर्नमेंट के अंदर नहीं आते, सरकारी एम्प्लॉय, सरकार सरकारी अधिकारी नहीं होते, वो सरकार के अंडर नहीं आते। जैसे हम बोल देते हैं N G Os, non governmental organisations. तो एन जी ओज़ किस लिए होती हैं? वो डेवलपमेंट के लिए ही होती हैं, हेल्प करने के लिए, डेवलपमेंट के लिए ही होती हैं, लेकिन वो गवर्नमेंट के अंडर नहीं आती, वो गवर्नमेंट से अलग होती हैं। तो उनको क्या कहते हैं हम, non state actors, right.
In practice it means that participation is open to all kind of actors such as private sector, community based organizations, women's groups, human right organizations, non-governmental organizations, religious organizations, farmers cooperatives, trade unions, universities and research institutes, the media, et cetera. क्या होता है इस पे कि जैसे हमने बात की कि गवर्नमेंट के अलावा जो डेवलपमेंट के लिए काम करते हैं, विकास के लिए, हमारी कंट्री के लोगों के विकास के लिए जो काम करते हैं, उनको हम नॉन स्टेट एक्टर्स बोलते हैं। तो ये सभी के लिए ही ओपन होता है कि कोई भी इसमें एंटर कर सकता है, चाहे वो प्राइवेट है, कम्युनिटी बेस्ड है, सिर्फ विमेन के लिए है, एन जी ओज़ हैं, ह्यूमन राइट्स के लिए, मतलब कोई भी हर एक फील्ड से यहाँ पे एंटर कर सकते हैं। मतलब इसके अंदर इन इनको इंक्लूड किया जाएगा अगर वो डेवलपमेंट के लिए काम करते हैं तो उनको नॉन स्टेट एक्टर्स की टर्म में हम इंक्लूड कर देते हैं, right. Also included are informal groups such as grassroots organizations, informal private sector organization, associations, et cetera. अब इसमें informal groups को भी include किया जाता है। अब informal groups क्या होते हैं? फॉर्मल ग्रुप्स और इनफॉर्मल ग्रुप्स दो होते हैं। फॉर्मल वो होते हैं जो कि ऑर्गेनाइज्ड होते हैं, वो एक proper rules and regulations hierarchy से चलते हैं। जैसे कि मान लीजिए एक कंपनी में एक सुपीरियर और सबॉर्डिनेट होते हैं, मतलब मान लीजिए एक बोर्ड ऑफ डायरेक्टर है और उसके नीचे एम्प्लॉयज़ हैं, ठीक है, मैनेजर है, फिर वेरियस एम्प्लॉयज़ हैं, या किसी प्रोडक्शन डिपार्टमेंट, सेल्स डिपार्टमेंट का है, फिर एम्प्लॉयज़ आ जाते हैं, वर्कर्स आ जाते हैं। तो ये जो है ये क्या है, ये फॉर्मल ऑर्गेनाइजेशन है जहाँ पे ऑर्डर टॉप टू डाउन होता है या कंप्लेंट्स जाती हैं तो वो एक proper order, rules and regulations के थ्रू जाती है, ऑर्गेनाइज सिस्टम होता है, स्ट्रक्चर्ड होता है। लेकिन इनफॉर्मल क्या होती है, जैसे कि मान लीजिए दो फ्रेंड्स हैं तो वो बातें कर रहे हैं तो वो फॉर्मल नहीं है, उनके बीच में कोई रूल्स एंड रेगुलेशंस नहीं है, कोई ऐसा स्ट्रक्चर नहीं है कि ये यही पहले बोलेगा, इसकी तरफ से बात आएगी, ऐसा कुछ नहीं होता है, अनऑर्गेनाइज्ड वे में होती है। तो इस तरीके से अगर कोई इनफॉर्मल ग्रुप्स भी हैं और वो डेवलपमेंट के लिए काम कर रहे हैं, विकास के लिए काम कर रहे हैं, तो वो भी नॉन स्टेट एक्टर्स में उनको भी इंक्लूड किया जाता है, राइट। तो बेसिकली क्या है कि जो भी डेवलपमेंट के लिए काम करते हैं लेकिन वो सरकार के अंडर नहीं आते, गवर्नमेंट के अंडर नहीं आते हैं, तो उनको नॉन स्टेट एक्टर के अंडर दर्जा दिया जाता है, नॉन स्टेट एक्टर में ही समझा जाता है उनको।
राइट। अब non state actors have come to play an important role in the process of governance in India. अब हम governance की बात करते हैं, शासन प्रणाली की बात करते हैं, बेसिकली गवर्नमेंट governance सिस्टम जो है। तो इंडिया में governance के लिए बहुत एक महत्वपूर्ण रोल निभाते हैं नॉन स्टेट एक्टर्स, राइट। जैसे फॉर एन एग्जांपल मैं बोलूँ कि कोई भी चीज़ होती है, जैसे टू थाउजेंड ट्वेल्व में जो रेप वाला सिस्टम हुआ था, रेप केस था, निर्भया केस, उसमें क्या हुआ था, उसके बेसिस पे एक फंड बनाया गया था। वो क्यों बनाया गया था? क्योंकि लोगों ने प्रोटेस्ट किया था वहाँ पे। उन्होंने किस लिए किया? बेटरमेंट के लिए किया, एक वेलफेयर सोसाइटी के लिए किया, एक बेटर सोसाइटी के लिए किया। तो वो क्या थे? वो गवर्नमेंट के अंडर नहीं थे, लेकिन उन्होंने वहाँ पे प्रोटेस्ट किया, काम किया, ठीक है। उन्होंने किसके लिए किया? governance लेके आने में, शासन की, भाई आप प्रॉपर तरीके से काम नहीं हो रहा है, जिन्होंने मतलब ना ही सिक्योरिटी प्रॉपर तरीके से है और ना ही वो जो सिक्योरिटी चली चलिए अगर कुछ ऐसा इंसिडेंट हुआ है तो उसके बेसिस पे जस्टिस प्रोसेस स्पीडली हो, जस्टिस प्रोसेस प्रॉपर तरीके से हो, तो वो चीज़ भी नहीं है। तो उन्होंने उसको लेके आने के लिए इस पर काम किया। तो governance के प्रोसेस में ये शासन लाने के लिए भी बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण, बहुत ज़्यादा कारगर साबित होते हैं। Today non state actors are actively engaged in community mobilization, economic development and social transformation. अगर हम आज के टाइम की बात करें तो non state actors actively engaged हैं, मतलब एक्टिव हैं काम करने में, किसके किन किन चीज़ों में? कम्युनिटी मोबिलाइजेशन, सामुदायिक लामबंदी, मतलब कि कम्युनिटी को इकट्ठा करने में, मोबिलाइज करने कि सब यूनिटी से रहें, सब अच्छे से, मतलब बेसिकली क्या है, वेलफेयर स्टेट बनाने के लिए, ठीक है, हार्मनी रहे, कहीं पे भी कॉन्फ्लिक्ट्स वगैरह ना हो, एक हार्मनी क्रिएट करने के लिए। इकोनॉमिक डेवलपमेंट, आर्थिक रूप से सशक्त बनाने के लिए, आर्थिक रूप से उनको आ, उनका विकास करने के लिए। एंड सोसाइटल ट्रांसफॉर्मेशन, सामाजिक परिवर्तन में, जैसे जो भी अभी हमने ये बात की जो निर्भया केस था, तो ये क्या है, सोसाइटी में ट्रांसफॉर्मेशन लाने के लिए, या फिर जो करप्शन के लिए भी जो आ, हमें प्रोटेस्ट देखने को मिला था, जो धरना हुआ था करप्शन के अगेंस्ट भी, तो वो क्या है, सोसाइटी में ट्रांसफॉर्मेशन लाने के लिए भी ये आज के टाइम पे बहुत ज़्यादा एक्टिवली इन्वॉल्व हैं, बहुत अच्छे से ये काम करते हैं।
They play different roles like capacity building, asset creation, representation, lobbying, advocacy, service delivery etcetera. तो ये हर तरीके से ये जो अपने जो इनको काम करना है, जहाँ जहाँ पे इनको डेवलपमेंट के लिए, वेलफेयर के लिए काम करना है, तो उसके लिए बहुत सारे काम करते हैं, बहुत सारे रोल निभाते हैं कि कैपेसिटी बिल्ड बिल्डअप करने के लिए या रिप्रेजेंट करवाने के लिए, अच्छी सर्विस डिलीवर करवाने के लिए, ठीक है। तो बहुत सारी फील्ड्स में अलग अलग तरीके से ये अपना रोल निभाते हैं। Essentially they are instruments of people's action and the means of protecting and promoting vital rights of citizens. तो ये किसका इंस्ट्रूमेंट है? ये एक तरीके से टूल हम कह देते हैं ना, मीडियम है या टूल है कि लोगों के एक्शन का, कि भाई किस तरीके से होना चाहिए, लोगों को बेसिकली रिप्रेजेंट करते हैं, उनके वेलफेयर के लिए काम करते हैं, ठीक है, और उनके जो राइट्स हैं उनको प्रोटेक्ट करते हैं, उनको उनके उनको सुरक्षित रखते हैं और प्रमोट करते हैं उनके राइट्स को, ताकि उनका राइट्स का हनन ना हो। They aid the process of good governance in several ways such as. अब ये जो good governance का प्रोसेस है ये उसको किस तरीके से करते हैं, good governance किस तरीके से लेके आते हैं, तो उसकी बात करेंगे कि क्या क्या ये ऐसे काम करते हैं जिससे कि हमें good governance देखने को मिलती है। First is policy formulation and advocacy, नीति निर्माण और वकालत। Influencing the decision of legislators, other elected representatives and public administrators. अब ये किस में किस तरीके से काम करते हैं? पॉलिसी फॉर्मुलेशन में, मतलब जैसे मान लीजिए कोई आ, सरकार ने पॉलिसी बनाई है, ठीक है, लेकिन वो पॉलिसी मान लीजिए for a particular section of society या मान लीजिए ओवरऑल किसी ना किसी एस्पेक्ट पे या कोई ऐसा एस्पेक्ट उस पॉलिसी में है जिससे कि किसी को हार्म होगा, किसी को नुकसान पहुंचेगा या वो सोसाइटी के बेनिफिट में नहीं है, तो वहाँ पे वो अपनी आवाज़ उठाते हैं और उस पॉलिसी को चेंज कराते हैं कि नहीं, आपने ये चीज़ गलत की है, इसको चेंज कीजिए, we will not accept it. और वो किसके बिहाफ पे करते हैं? बेसिकली पीपल के बिहाफ पे, लोगों के बिहाफ पे, ठीक है। तो वो लेजिस्लेटर्स जो हैं उनके डिसीजन को इन्फ्लुएंस करते हैं, प्रभावित करते हैं, ठीक है। और जैसे कि एडवोकेसी, मान लीजिए अगर लीगल मैटर्स की मैं बात करें तो कि ऐसी कोई जजमेंट आई है लेकिन वो जजमेंट गलत है, तो वहाँ पे भी वो अपनी आवाज़ उठा सकते हैं कि भाई आप ये बात ऐसे कैसे कह रहे हो, ये इन ग्राउंड्स पे ऐसे ऐसे ये चीज़ गलत है, वो उसको भी गलत बता सकते हैं, वहाँ पे भी वो अपनी आवाज़ उठा सकते हैं। तो इस तरीके से वो जो एडवोकेसी है या पॉलिसी मेकिंग है वहाँ पे अपना एक अच्छा रोल निभाते हैं। Next is watch dog role.
Play a crucial role in evaluating the policies and actions of the government. वही चीज़ है जो हमने बात की, जैसे पॉलिसी फॉर्मुलेशन पे करते हैं ये कि भाई पॉलिसी जो फॉर्मुलेट हो रही हैं या पॉलिसी जो लाने की बात की जा रही है उसको देखते हैं, जो उसमें गलत चीज़ होती है, सही नहीं होती है, तो ये उस उन पे बात करते हैं कि भाई this is not right, ये सही नहीं है, इसको चेंज करो या ऑल टुगेदर पॉलिसी को ही चेंज करो। तो क्या है, ये एक वॉच डॉग का भी रोल काम रोल निभा रहे हैं वहाँ पे कि ये देख रहे हैं। वॉच डॉग क्या होता है कि देख रहे हैं, निगरानी रख रहे हैं ये वहाँ पे कि भाई जो सरकार काम कर रही है या जो सरकार जो भी नीतियाँ बना रही हैं उनको इवैल्यूएट करते हैं कि उसके पॉजिटिव्स क्या हैं, उसके नेगेटिव्स क्या हैं, और उन पे बात करते हैं, अपने पॉइंट्स रखते हैं जहाँ पे उनको नेगेटिव लगता है, ताकि वो चीज़ें चेंज की जा सकें। Next is welfare service delivery, कल्याण से सेवा प्रदायगी, ठीक है। Can provide the necessary institutional basis for service delivery. वही चीज़ है कि जो सर्विस आ, सरकार के द्वारा जो सर्विस दी जानी चाहिए या वेलफेयर सर्विस है, वो अगर नहीं दी जा रही है तो वहाँ पे रोल अच्छा नहीं, एक इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करता है उनको सर्विस प्रॉपर तरीके से डिलीवर करवाने के लिए। या कोई ऐसी सर्विसेज है जो वेलफेयर के लिए ज़रूरी है या दी जानी चाहिए तो वो अपने लेवल पर प्रोवाइड भी करवाते हैं। जैसे कि एन जी ओज़ हैं, वो बहुत तरीके का इस तरीके वो बहुत ज़्यादा इस तरीके का काम करती हैं, ठीक है। तो आ, जैसे ह्यूमन राइट्स ऑर्गेनाइजेशंस हैं तो वो ह्यूमन राइट्स के लिए काम करती हैं, वो राइट्स दिलवाने के लिए, वायलेशन हो रहा है तो उन चीज़ों को देखने के लिए, तो बेसिकली वो अच्छी सर्विस वेलफेयर के लिए सर्विसेज प्रोवाइड करवाती है। Next is reform and social change, सुधार और सामाजिक परिवर्तन। Serve as a instrument for reform and social change. तो वही चीज़ है कि रिफॉर्म मतलब सुधार लाने के लिए काम करते हैं ये, कि भाई जहाँ पे कुछ गलत हो रहा है तो वहाँ पे सुधार लेके आना, उसके लिए आवाज़ उठाना। अगर हम एग्जाम्पल के तौर पे देखें, मान लीजिए अगर हम पॉलिटिकल रिफॉर्म्स की बात करते हैं तो पॉलिटिकल रिफॉर्म्स लेके आना है, पॉलिटिक्स में कुछ सही से नहीं हो रहा है तो वो वहाँ पे आवाज़ उठा के वो उस उस रिफॉर्म की मांग कर सकते हैं, उस सुधार के लिए वो काम करते हैं। या फिर कोई सोशल चेंज, सोसाइटी में अगर कुछ चेंज लेके आना है, सोशल लेवल पे कोई अगर बदलवा बदलाव लाने की ज़रूरत है तो वो उस पर भी काम करते हैं। जैसे कि अभी हमने ह्यूमन राइट्स की बात की, या फिर अगर हम विमेंस ऑर्गेनाइजेशंस की बात करें तो विमेंस ऑर्गेनाइजेशंस क्या है कि अगर महिलाओं के खिलाफ कुछ भी ऐसी चीज़ होती है, उनके राइट्स नहीं मिल रहे, उनके राइट्स का हनन कर रहे हैं या कुछ बुरा बर्ताव हो रहा है, एवरीथिंग is included, तो वो क्या कर रही है, सोसाइटी में चेंज लाने के लिए वो वहाँ पे उनको वो सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं, ठीक है। तो ये उस तरीके से भी एक इंस्ट्रूमेंट के रूप में काम करते हैं।
तो they have rolled an instrumental role in the enactment of crucial legislations like Right to Information Act, the National Food Security Act, Right to Education, MNREGA etcetera. तो एक बहुत ही महत्वपूर्ण रोल प्ले करते हैं। जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पे यहाँ पे बात की गई है, जैसे कि बहुत इंपॉर्टेंट लेजिस्लेशंस वो लेकर आए हैं, उन्होंने काम किया है इनैक्ट करवाने के लिए, लेके आने के लिए, जैसे आर टी I act है, National Food Security Act, Right to Education की हम बात करें या मनरेगा एक्ट, तो ये उन्हीं के एफर्ट की वजह से, उन्हीं के काम की वजह से हमें देखने को मिले हैं। At the same time their contribution to the governance domain is limited to is limited by lack of funds. अब ये तो हमने किसकी बात की कि जो नॉन स्टेट एक्टर्स है वो कितने ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, कितना इंपॉर्टेंट रोल वो प्ले कर रहे हैं, लेकिन उसके बावजूद क्या हमें देखने को मिल रहा है कि उनका रोल जो है वो ज़्यादा हमें देखने को नहीं मिल रहा, उनका रोल हमें कम देखने को मिल रहा है। उसका रीज़न क्या है कि क्योंकि वो लिमिट हो जा रहे हैं, किससे, फंड्स की कमी की वजह से, क्योंकि उनके पास पैसा नहीं है। अब वो वेलफेयर के लिए काम कब करेंगे, जब उनके पास पैसे होंगे। जब तक उनके पास पैसे ही नहीं है तो वो काम ही नहीं कर पाएंगे ज़्यादा, ठीक है। तो उसकी वजह से उनके आगे एक लिमिटेशंस लिमिटेशन आ जाती है। इनएडिक्वेट ट्रेंड पर्सोनल, अब क्या है, काम करने के लिए हमें स्टाफ की भी ज़रूरत होती है, लोगों की भी ज़रूरत होती है, लेकिन ट्रेंड स्टाफ या ट्रेंड पर्सन पर्सोनल हमारे पास अब उनके पास अवेलेबल ही नहीं होता प्रॉपर तरीके से, जिसकी वजह से काम उतना इफेक्टिवली नहीं हो पाता है। Lack of culture of volunteering, अब जैसे नॉन स्टेट एक्टर्स है, गवर्नमेंट के अंडर तो नहीं है ये, तो वॉलंटियर्स की ज़रूरत पड़ती है, लेकिन वॉलंटियरिंग हमारी कंट्री में बहुत ज़्यादा कम है कि लोग वॉलंटरी बेसिस पे वॉलंटरीली आके पार्टिसिपेट करें, काम करें, अपना योगदान दे, तो वो चीज़, वो कल्चर हमारी इंडिया में ज़्यादा नहीं है। लोग रिस्ट्रिक्ट करते हैं इस चीज़ से, ठीक है, रेजिस्ट करते हैं। Multiplicity of laws and regulations add to their problems. अब सेम ही चीज़ के लिए बहुत सारे लॉज और रेगुलेशंस है, उसकी वजह से भी उनकी प्रॉब्लम बढ़ती है, क्योंकि वो प्रॉपर तरीके से काम नहीं कर पाते, वो कन्फ्यूजन क्रिएट होती रहती है। This prevents the non state actors from reaching their full potential in enforcing good governance. और इन्हीं रीजंस की वजह से वो good governance लेके आने में, सुनिश्चित करने में अपना पूरा योगदान नहीं दे पाते। Considering that India has over two million registered N G Os, the scope and extent of their contribution has been below par. कि इंडिया में दो मिलियन से भी ज़्यादा रजिस्टर्ड एन जी ओज़ हमें देखने को मिलती हैं, फिर भी उनका जो कंट्रीब्यूशन है वो बहुत ज़्यादा कम है। क्यों? क्योंकि बहुत सारी लिमिटेशंस, बहुत सारी चुनौतियों का उनको सामना करना पड़ता है, बहुत सारे ऐसे चैलेंजेस हैं, चुनौतियाँ हैं जो वो आ, उनके आड़े अड़ जाती है, जिसकी वजह से वो काम प्रॉपर तरीके से उतना एफिशिएंटली नहीं कर पाते।
right. So this was all for this question guys. I hope you all have like this analysis. अपना फीडबैक गाइज हमारे साथ कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा। So with this we end up this session today here guys. Thank you so much, have a great day ahead. जय हिंद।